हुए इसके खिलाफ आवाज़ उठाने की बात कही।
स्थायी समिति में इस विषय को मैं निश्चित स्वरूप से उठाऊँगा और जो कोई डॉक्टर या जो कोई टेक्निकल स्टाफ इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है उसकी इंक्वायरी हो और जो कोई इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है उसके ऊपर कार्रवाई हो, ऐसी हमारी मांग रही।
गौरतलब है कि शहर में कुल बहत्तर अस्पताल मौजूद हैं। इन अस्पतालों में और निजी क्लिनिक में मिलकर नवासी आईसीटीसी के एड्स सेंटर्स मौजूद हैं। चौहत्तर सेंटर बीएमसी की देखभाल में है। लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी इन सेंटर्स में सुविधाओं के मसले पर एक बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है कि आखिर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एड्स के मरीज़ होने के देशों के लिस्ट में भारत दूसरे नंबर पर है तो फिर बीएमसी इतनी ढिलाई कैसे बरत सकती है? आखिर विनोद मिश्र जैसे और कितने केस नजरअंदाज किए जाते हैं और बीएमसी में किसकी जवाबदेही बनती है? इन सारे सवालों का जवाब बीएमसी को ही देना होगा। न्यूज़ डेस्क, समय, मुंबई।
बिल्कुल, महेंद्र हमारे साथ स्टूडियो में यहाँ पर मौजूद है। महेंद्र, साफ तौर से एक सवाल ये आता है कि आप जिस तरह से चौहत्तर टेस्ट सेंटर्स यहाँ पर बताए गए हैं बीएमसी की, क्या वाकई यहाँ पर इतनी ज़रूरत है? क्या खामियाँ नजर आती हैं वहाँ पर?
जी देखिए, पहली बात तो ये है कि चौहत्तर टेस्ट सेंटर्स हैं इनके पास, जो कि इतने की रिक्वायरमेंट है नहीं। आप सेंटर्स को कम कर दीजिए, बल्कि आपको जो स्टाफ मेंबर्स है उसको बढ़ा दीजिए और ट्रेंड पर्सन को वहाँ पे रखिए, एक अच्छे क्वालिफाइड और ट्रेंड पर्सन को रखिए ताकि उसको इस इश्यू के बारे में अच्छी नॉलेज रहेगी तो वो इस केस को समझ पाएगा और वो ऐसी गलती नहीं करेगा।
जी। बिल्कुल, यानी कि इतने ज़्यादा सेंटर्स हैं कि जो सक्षम टेक्नीशियंस वहाँ पे चाहिए उस तरीके के वहाँ पर मौजूद नहीं है।
हम्म। हम्म। जी हाँ।
सबसे बड़ी खामी यहाँ पर ये आ जाती है, सवाल या निशान के जो ब्लड टेस्टिंग के लिए ज़रूरत है जिस डिग्री की, वहाँ पर वो सक्षम लोग वहाँ पर मौजूद नहीं है। साथ ही साथ ये भी एक सवाल आया है महेंद्र के आप जब एचआईवी पॉजिटिव की रिपोर्ट आती है उसके बाद बीएमसी अस्पताल कुछ सीडी फोर टेस्ट करने के लिए कहते हैं, क्या उससे कुछ फ़ायदा होता है या उससे पुख्ता हो जाती है जो रिपोर्ट आई है?
जी देखिए, अगर किसी रीज़न से अ, कोई भी आदमी अगर एचआईवी पॉजिटिव डिटेक्ट हो जाता है तो उसे C D four count test कराने के लिए कहते हैं। ये बीएमसी का क्राइटेरिया है, उनको सी डी फोर काउंट कराने को कहा जाता है।
जी।
जबकि ऐसा होता है अगर वो पेशेंट अगर विंडो पीरियड में है, यानी कि न्यूली इन्फेक्टेड आदमी है, तो उसका C D four count decrease नहीं होगा, जो कि नॉर्मल रेंज होता है 350 टू 1100 का रेंज होता है, वो इस रेंज के अंदर रहेगा और ये डिटेक्ट करना कि वो पॉजिटिव है ये डिटेक्ट नहीं हो पाएगा। इससे बेहतर एक और अच्छा मेथड है वायरल लोड करके, आप वो मेथड यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
उसके थ्रू आपको परफेक्टली मालूम पड़ जाएगा कि वायरस पार्टिकल्स कितने हैं उस व्यक्ति के बॉडी में।
तो फिर इस टेस्ट को क्यों नहीं किया जाता है? क्या समस्या आती है इस टेस्ट को करने में?
जी देखिए, ये टेस्ट जो है काफ़ी काफ़ी एक्सपेंसिव टेस्ट है।
अच्छा।
जिस तरह वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट काफ़ी एक्सपेंसिव है, अगर बीएमसी मैं अपना पर्सनल जो है वो मैं बता रहा हूँ। मैं बीएमसी के हॉस्पिटल्स में गया, मैं उनसे जाके जब ये बात किया कि मुझे एचआईवी का टेस्ट कराना है, कौन सा टेस्ट आपके पास होता है, तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। मैंने उनसे पूछा कि आप एचआईवी के लिए एलाइज़ा टेस्ट करते हैं, उन्होंने कुछ जवाब नहीं दिया। वेस्टर्न ब्लॉट करते हैं, तब आखिर में हार के मैंने उनसे पूछा कि आप कौन सा टेस्ट करते हैं, तो उन्होंने ये नहीं बताया कि हम कौन सा टेस्ट करते हैं, बस गुस्से में बस इतनी सी बात कह दी है कि एचआईवी का टेस्ट होता है यहाँ पे, कौन सा होता है वो हमको नहीं पता है।
मतलब वो जानकारी देना भी नहीं चाहते। सबसे अहम बात ये होती है कि ज़्यादातर ज़रूरी नहीं है मनपा अस्पतालों में कि उच्च वर्ग के लोग जाएं, जानकार लोग जाएं, तो वो सभी को एक ही छड़ी से हाँकने वाली यहाँ पर बात नजर आती है कहीं ना कहीं।
जी हाँ। हम्म। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही होता है। मैं अ, सरकारी अस्पताल में मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट के लिए गया था और नॉर्मल आदमी वहाँ पे ट्रीटमेंट के लिए जाता है, तो वो सभी को एक तरह से ट्रीट करते हैं।
बिल्कुल, और साथ ही साथ ये भी होता है कि अगर आपको पॉजिटिव रिपोर्ट दे दी गई तो उसके बाद तुरंत उनकी सलाह होती है कि आप फला फला सेंटर में जाके दवाइयाँ ले लीजिए और वो दवाइयाँ शुरू कर दीजिए।
हम्म।
अगर वो व्यक्ति महेंद्र जानकार नहीं है और वो उस रिपोर्ट को सीरियसली ले लेता है, दोबारा कहीं जाकर चेक नहीं कराता है और वो दवाइयाँ भी शुरू कर देता है, तो जाहिर सी बात है उसे साइड इफेक्ट्स होंगे।
जी हाँ, उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। देखिए, पहली चीज़ तो ये हो जाएगी आपके प्लेटलेट काउंट्स डिक्रीज़ हो जाएंगे और दूसरा आपकी इम्यूनिटी कम हो जाएगी और तीसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपका लीवर डैमेज हो सकता है।
जी। यानी कि आप कितने ज़्यादा लोगों के स्वास्थ्य से खिलवाड़ कर रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल।
पहले तो आप किसी को एचआईवी पॉजिटिव बता रहे हैं, साथ ही साथ जिससे आपका ब्लड सैंपल बदला है उस व्यक्ति को आप नेगेटिव बताकर उसको समय पर दवाई देने से आप उसे परहेज करवा रहे हैं, साथ ही साथ जो दवाई खाएगा उसकी सेहत के साथ भी नुकसान है। यानी पूरा का पूरा ये सेहत के साथ खिलवाड़ हो रहा है। कार्रवाई की बात तो यहाँ पर कर दी गई है महेंद्र, साफ तौर से आप सुन रहे हैं, लेकिन आपने उस चीज़ को भोगा है। आपने साफ तौर से ये कहा है कि एक हफ्ते तक मानसिक तनाव रहा, परिवार ने भी उस तनाव को झेला है। क्या चाहते हैं आप, किस तरीके की कार्रवाई होनी चाहिए, क्या कुछ बदलाव होने चाहिए मनपा अस्पतालों में कि आगे जाकर लोग इससे दो चार ना हो?
जी, पहली बात तो कार्रवाई के नाम पे इन्होंने ये कहा है कि हम एक्शन लेंगे और जो भी दोषी पाया जाएगा उनको सस्पेंड करेंगे। मैं ये सब सही नहीं मानता हूँ। मैं सही चीज़ ये मानता हूँ कि आप जो आपके टेस्टिंग सिस्टम है आप उसमें बदलाव लाइए, आप वेस्टर्न ब्लॉट और एलाइजा जैसे टेस्ट को इंक्लूड कीजिए, उसमें वायरल लोड को भी साथ में इंक्लूड कीजिए। अब जैसी आपकी रिक्वायरमेंट रहती है, और दूसरी बात ये है कि अगर पेशेंट आपके जो रैपिड टेस्ट किट होता है उसमें अगर पॉजिटिव डिटेक्ट हो जाता है तो आप उसको ये मत कह दीजिए कि वो पॉजिटिव ही है, कंफर्म रिपोर्ट मत कहिए उसे। आप उसे ये कहिए कि भाई आप वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट कराइए, और दूसरे भी टेस्ट होते हैं, वो टेस्ट कराइए, उसमें क्या रिज़ल्ट मिलता है उसके बाद आप हमारे पास आइए, हम फिर आपको आगे की बात बताएँगे।
यानी कुल मिलाकर यहाँ पर स्थिति ये आ गई है कि सजा से ज्यादा जरूरी हो चुका है जो स्थिति है उसे उसमें सुधार लाना, वो सबसे ज्यादा जरूरी हो चुका है कि आप दोषी व्यक्ति को सजा तो दें, कार्रवाई तो करें, लेकिन उस कार्रवाई के बाद जो खामियां नजर आए उसे सुधारना यहाँ बेहद जरूरी नजर आ रहा है।
जी। हम्म। जी हाँ।
बिल्कुल महेंद्र, आप आए हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी धन्यवाद।
तो देखा आपने, एक बार फिर मनपा अस्पताल की लापरवाही सामने आई और जब समय मुंबई ने इस खबर को दिखाया तब जाकर प्रशासन की नींद टूटी और उसने जांच के आश्वासन यहां पर दे दिए। जांच किस तरह की होती है और दोषी व्यक्ति को क्या सजा दी जाती है ये तो देखने वाली बात होगी ही, लेकिन जरूरी बात यहाँ पर सबसे बड़ी ये सामने आती है कि जिस तरह से जो टेस्ट सेंटर्स हैं उसमें जो खामियां हैं उनको जानकर मनपा सबसे पहले उनमें दुरुस्ती लाए, उन खामियों को दूर करे ताकि आगे जाकर महेंद्र की तरह और कोई इसका शिकार ना हो। बड़ी बात में आज बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। सलाम।
This festive season, get ready to dance to the tunes of Chammak Challo with Godrej HSX Music Play.
Girl, you're my chammak chalo.
India's first singing refrigerator with FM radio and MP3 player.